नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, एक शानदार और बहुत सुंदर मेल हथेली हमारे सामने है और एक लाइन में कहूँ तो सफलता दिलाने वाली प्रबल रेखाएँ, प्रबल लकीरें, पावरफुल लकीरें आपकी हथेली में विद्यमान हैं। हल्के रूप में अगर चंद्र पर्वत आपका अपने अनुकूल स्थिति में आ जाएगा, ठीक उसी समय से आपको जबरदस्त सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। जबरदस्त सफलता जिसको कहते हैं। ये रेखाएँ जो हैं सफलता को दिखाती हैं, सफलता दिलाने वाली रेखाएँ हैं। कहीं ना कहीं जो है व्यक्ति अपने जीवन काल में जबरदस्त सफलता का भोग करता है, सफलता को पाता है। अब इन रेखाओं को एक एक करके मैं बता रहा हूं, वो आप ध्यान से देखिएगा। अगर आप लोगों के हथेली में भी है तो जीवन में तरक्की की वो सीमाएँ तय करेंगे जिसकी शायद कभी आपने कल्पना की होगी। सबसे पहले हम देखते हैं केतु का पर्वत, जिसको हम मणिबंध कहते हैं, कलाई का क्षेत्र कहते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो एक यव आकार से निकलती हुई, हर समय यव का आकार बनता हुआ दिखाई दे रहा है। पूरी हथेली में फर्स्ट रेखा बहुत सुंदर होती है। अगर बीच में यव हो और आगे पीछे रेखा स्पष्ट हो, यव आकार से न हो, तो ये रेखा गलत होती है। लेकिन आपकी हथेली में जो ये प्रथम रेखा है, पूरी रेखा यव के आकार से बन रही है। और ये रेखा क्या दिखाती है? ये रेखा आने वाले समय में आपका स्वास्थ्य का मामला दिखाती है, आरोग्य के मामले को दिखाती है और तंदुरुस्ती के मामले को दिखाती है। ये यहाँ पे स्पष्ट रूप में सुंदर अवस्था में आ रही है। इसका मतलब है चाहे आपका स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे आपका आरोग्य का मामला हो, चाहे आपका तंदुरुस्ती का मामला हो, जबरदस्त रहने वाला है। दूसरी अगर हम रेखा देखें तो ये रेखा अभी थोड़ा सा जो है बहुत ज़्यादा स्पष्ट नहीं हुई है, लेकिन आ रही है। और ये स्पष्ट होने में कम से कम साढ़े तीन वर्ष का समय रहे लगाएगी। ये रेखा संपत्ति की रेखा और ये रेखा है धन की रेखा। ये रेखा भाग्य रेखा से संबंध रखती है। आपकी भाग्य रेखा इस तरह से जा रही है, फिर हल्की इस तरह से जा रही है और फिर इस तरह से जा रही है। लेकिन यहाँ अड़तालीसवें वर्ष से करियर और धन के मामले में अड़तालीसवें वर्ष से करियर और धन के मामले में जो अस्थायित्व का मामला था उस उसमें स्टेबिलिटी आ रही है। चाहे करियर का मामला हो, चाहे धन का मामला हो, लगातार स्टेबिलिटी की ओर आप जा रहे हैं। जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है वैसे वैसे देखेंगे तो करियर का मामला एक प्रतिष्ठित स्थान में पहुँच रहा है, क्योंकि ये रेखा कहाँ जा रही है? बृहस्पति की तरफ। और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ रहा है, जैसे जैसे आपका व्यक्तित्व बढ़ रहा है, ये सूर्य की तरफ जा रही है। निश्चित रूप से आपके कार्यों में जबरदस्त विस्तार की ओर ये इशारा कर रहा है। ठीक है ना? अड़तालीसवें वर्ष से करियर और धन के मामले में अस्थायित्व बहुत अधिक जोर पकड़ लेगा। पूरी तरह से अस्थायित्व आने की संभावना, स्टेबिलिटी आने की संभावना दिखाई दे रही है। अब तीसरी लकीर अगर हम देखें, ये तीसरी लकीर जो है, अब इसको मैं मिटा लेता हूँ। ये तीसरी लकीर यहाँ से यूँ जा रही है, पूरी नहीं पहुँची लेकिन पहुँचने वाली है। लेकिन लकीर बहुत सुंदर है, बहुत अच्छी है। यह है सुख की रेखा। आप लोग जानते हैं ना, स्वास्थ्य है, धन है, लेकिन सुख नहीं है तो क्या करना उस स्वास्थ्य का, क्या करना उस धन का। लेकिन यह है सुख की रेखा। आपको अपने जीवन काल में अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का, अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख जबरदस्त रूप में मिलेगा। इससे बड़ी सफलता वाली रेखा कौन सी होती है? अब इससे भी बड़ी एक रेखा और है आपके मणिबंध में। आप देखेंगे आपके मणिबंध में स्पष्ट तरीके से पुष्ट होती हुई एक रेखा दिखाई दे रही है, चौथी रेखा, पांचवी नहीं है, चौथी रेखा, एक, दो और तीन और ये चार, चौथी रेखा, इसको कहते हैं सम्राट की रेखा। ये सम्राट योग बनाती है, यानी ऐसे व्यक्ति के पास राजमुद्रिका होती है, ऐसे लोगों के पास अधिकार होता है, जिधर जिधर वो मुड़े, जिधर जिधर आँख उठाई वो काम होकर रहते हैं। ऐसे लोग बड़ी बड़ी पदवी पर रहते हैं, बहुत उन्नत शिखरों पर रहते हैं। ऐसे लोगों का कहना सबका कहना रहता है, ऐसे लोगों का करना सबका करना होता है और इनका सब कुछ अपना समझकर बाकी सब लोग भी इनका अनुकरण करने बैठ जाते हैं। लेकिन तब होता है ये जब ये चारों रेखाएँ पूरी हथेली में यहाँ से लेके और इस प्रकार से पूरी हो, ये स्पष्ट तरीके से पूरी हो। अभी कम से कम साढ़े तीन वर्ष इसमें लगेंगे। साढ़े तीन वर्षों के बाद ये सम्राट योग बनाएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं अभी आपको कुछ नहीं मिलेगा। निश्चित रूप से जैसे जैसे ये बढ़ेगी वैसे वैसे आपको जो है इसका प्रभाव भी नजर आएगा। अब एक और पॉवरफुल रेखा आपकी हथेली में है, वो रेखा है व्यापार की रेखा, वो रेखा है स्वास्थ्य की रेखा, वो रेखा है बुद्ध की रेखा। करियर और धन की रेखा से निकलकर शानदार स्थिति में आगे बढ़ रही है और इसका विस्तार बता रहा है कि जैसे जैसे इसका विस्तार होगा वैसे वैसे उस प्रकार की बड़े लेवल की तरक्की आपको मिलती जाएगी। ये आयु को बढ़ाने वाली रेखा होती है। ऐसे लोगों की जो आयु होती है, जो एज होती है, वो बहुत लंबी होती है। ये रेखा सफलता को दिखाती है कि निश्चित तौर पे एक मोहर लग जाती है कि ईश्वर की ऐसी अनुकंपा इस व्यक्ति के जीवन में है कि इस व्यक्ति को बहुत बड़ी जीवन में सफलता मिलेगी। और अगर व्यक्ति व्यवसाय करेगा तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी तरक्की मिलेगी। आपको व्यवसाय में जबरदस्त तरक्की मिलने वाली है। और कब से ज़्यादा अस्थायित्व की ओर है? अड़तालीसवें वर्ष से। अड़तालीसवें वर्ष से डबल, ठीक है ना। बोलने के ढंग के कारण आप अपने जीवन काल में जबरदस्त धन कमाएंगे, लेकिन एक कमी भी रहेगी। एक कमी क्या रहेगी? कहीं ना कहीं पेट से संबंधित परेशानियां आपको परेशान करेंगी। क्या करना है? पानी का सेवन जितना ज़्यादा हो सके आप करिएगा। और खाना खाने के बाद अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो गुड़ का सेवन करिएगा। गुड़ का सेवन निश्चित ही सौभाग्य आपको प्राप्त होगा। ये पावरफुल लकीरें आपके हाथ में हैं। एक और लकीर की ओर हम चलें, फिर चिन्हों की ओर हम चलते हैं, ठीक है ना। अब इससे जो है पूरा चीज़ें आ जाएंगी। अब यहाँ पे देखिएगा, जीवन की रेखा के साथ साथ आप देखेंगे एक जीवन की सहयोगी रेखा भी है। और किस पे बनी है? निम्न मंगल पे बनी है। निम्न मंगल कैसा है? सुंदर और पुष्ट। इसका मतलब क्या है कि निश्चित रूप से इस लकीर की वजह से, ये इतनी पावरफुल लकीर है कि इस लकीर की वजह से आपको अपने जीवन काल में दूसरे का सह, जो दूसरे लोग हैं उनका सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलने वाला है। जीवन में भगवान की प्रत्यक्ष रूप से कृपा आपके ऊपर बनी हुई है और हमेशा रहेगी। ईश्वर हमेशा आपके साथ रहेगा, चाहे वो संकट का मामला हो, चाहे वो तरक्की का मामला हो, आप भूल सकते हैं, लेकिन ईश्वर आपके ऊपर से अपना वरद हस्त नहीं रखना नहीं भूलेगा, वो हमेशा अपनी कृपा बनाए रहेगा। वो एक देवता के समान है। देवता का मतलब है देने वाला, जो केवल देता है, ठीक है ना। आप उसको पुष्ट रखेंगे तो अच्छे परिणाम देगा, अच्छी चीजें देंगे। अगर आप उसको अपुष्ट रखेंगे तो उससे गलत परिणाम निकलेगा, वो गलत परिणाम देगा, लेकिन वो देने वाला है, वो देगा ही देगा, उसका काम है देना। तो भगवान की कृपा आपके ऊपर बहुत सुंदर रूप में बनी रहेगी। दूसरा, ये लकीर ये इंगित कर रही है, इस पावर को आपके अंदर इंगित कर रही है कि आपकी जो प्रतिभा है वो जबरदस्त रूप से निखर कर आएगी। आपके अंदर की जो बुद्धि है वो बड़े काम की है, बड़े काम करेगी। आपके अंदर जो सोचने समझने की क्षमता है वो विशेष रूप से बनी रहेगी और ठीक समय पर ठीक प्रयोग आप उसका कर पाएंगे। और ऐसा भी आपका व्यक्तित्व निखर कर आएगा कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का आप सामर्थ्य भी रखेंगे। और जैसे हनुमान जी हैं ना, उनका व्यक्तित्व, उनकी पर्सनालिटी वैदिक काल से लेके और अभी कलयुग तक जबरदस्त रूप में है। ऐसे ही आपका व्यक्तित्व भी हनुमान जी की कृपा से अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा। आपका वर्चस्व जबरदस्त रहेगा। कहीं ना कहीं आप अपने नाम को स्थापित करेंगे समाज में, कहीं ना कहीं आपको किसी विशेष कारण से जाना जाएगा। इस प्रकार की चीजों को ये पावरफुल लकीर दे रही है। दूसरी बात देखिएगा, इसमें ध्यान से देखिएगा, आप बारीक बारीक रेखाएं भी अगर देखें तो इस प्रकार की लकीरें बन रही है। मल्टीपल प्रॉपर्टी का आपको लाभ होगा स्वयं के कमाए हुए पैसों से। स्वयं के कमाए हुए पैसों से आप अपने जीवन काल में जबरदस्त प्रॉपर्टी का लाभ कमाएंगे। जमीन जायदाद से बहुत ज़्यादा लाभ आपको प्राप्त होगा। दूसरी बात अगर हम देखें, सूर्य जैसे जैसे प्रबल होता जाएगा वैसे वैसे अगर आप लकड़ी का कोई काम करते हैं, कागज का कोई उद्योग लगाते हैं, तो ऐसी चीज़ों में भी आपको ज़बरदस्त लाभ की प्राप्ति होगी। या खेती पाती संबंधी कोई काम करते हैं तो इसमें भी निश्चित तौर पे जो है मंगल के कारण ज़बरदस्त लाभ आपको प्राप्त होगा। एक पावरफुल रेखा और है आपकी हथेली में। सारे तो पावरफुल हैं, सबके हाथों में रहती हैं, लेकिन कुछ विशेष प्रकार की हैं, ठीक है ना, स्पष्ट है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे ध्यान से, आपकी मस्तिष्क रेखा है ना, यहाँ से एक रेखा निकल करके और सूर्य की लकीर पे जा मिल रही है।
ये सबसे पहले तो हृदय रेखा में टच कर रही है। इसका मतलब क्या है? हृदय की लकीर में टच कर रही है। व्यक्ति का विवेक न कहीं बहुत बड़ा होने वाला है। व्यक्ति अपने दिमाग से काम लेने वाला है और अपने काम को पूर्ण करने के लिए ऐसा स्वरूप भी बना लेगा कि दूसरों को भावुक करके उसका भी इस्तेमाल कर लेना जानेगा और इससे क्या होगा? जबरदस्त लाभ होगा। दूसरी बात, ये सूर्य की लकीर पे मिल रही है और आगे सूर्य पे जा रही है। इसका मतलब है कि सूर्य के गुणों में आने वाले दिन में जबरदस्त बढ़ोतरी ये करेंगे। मस्तिष्क का जो कनेक्शन है सीधा सूर्य से हो जाएगा। तो इसका मतलब है निश्चित रूप से यश की प्राप्ति होगी, मान सम्मान बढ़ेगा, प्रतिष्ठा आपकी बहुत जल्दी बहुत बड़े स्तर में पहुंचने वाली है। आपको कहीं ना कहीं नौकरी कर रहे होंगे तो बड़ा पद आपको हासिल होगा, बहुत बड़ा पद। और अगर आप अपना काम कर रहे होंगे तो आपका काम बहुत उच्च स्तर का हो जाएगा, ठीक है ना। निश्चित तौर पे मनी यश मिलेगा, मान सम्मान प्रतिष्ठा पद सब कुछ इस जातक को मिलेगा ही मिलेगा। या तो बहुत बड़ा पदवी वाला हो जाएंगे, या राजनीति के क्षेत्र में जो है कहीं ना कहीं कमाल कर देंगे, या तो कहीं ना कहीं जो है आ, सरकारी नौकरी से संबंधित चीज़ों में आ, बड़ा कुछ करेंगे, या अपने काम में ही ज़बरदस्त कुछ ऐसा करेंगे कि कहीं ना कहीं जाना जाएंगे। इस प्रकार की चीज़ों को ये बताता हुआ यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। ये पावरफुल चीज़ें आपकी हथेली में है। अब एक चीज़ और देखिएगा, और भी लकीरें हैं, ज़बरदस्त है। यहाँ पे देखेंगे तो शुक्र के पर्वत पे वर्टिकल रेखाएं सुंदर स्थिति में दिखाई दे रही हैं। ये देखिएगा आप, पूरा शुक्र का पर्वत स्पष्ट तरीके की वर्टिकल लकीरों से भरा पड़ा है। अपने कार्य के प्रति जुझारूपन ज्यादा रहेगा। जिस काम की एक बार ठान ली, जिस काम को एक बार हाथ में ले लिया, जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे भी नहीं। काम को पूरा करके ही छोड़ेंगे और ये आपकी यूनिक खासियत बन जाएगी, ये आपकी पहचान बन जाएगी। और ये देखो, ये मणिबंध की तरफ झुका हुआ है। घूमने फिरने के भी बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे। दयालु प्रवृत्ति का व्यक्तित्व भी रहेगा, खुले दिल से खर्च करने वाला व्यक्तित्व भी रहेगा। ये भी यहाँ पे साफ दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिएगा, यहाँ पे मस्तिष्क की रेखा पूरी तरह से चंद्रमा की तरफ आ रही है। क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा है आपके अंदर, आप क्रिएटिव रहेंगे। बौद्धिक स्तर भी आपका बहुत ज़बरदस्त है, कहीं ना कहीं जो है हर समय कुछ ना कुछ सोचते रहेंगे, जीवन काल के लिए कुछ ना कुछ योजनाएं बनाते रहेंगे, अपने मस्तिष्क से कार्य करेंगे। और चंद्रमा की तरफ आ रहा है तो लंबी और हवाई यात्राओं का जीवन में काल में मौका मिलेगा, ये निश्चित है, जबरदस्त रूप में। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जीवन की रेखा इस तरह से जा रही है, यहाँ से एक रेखा निकल रही है और ये यहाँ पे वाई का बना रहा है। ये भी कह रहा है कि कहीं ना कहीं आपको विदेश यात्रा का जबरदस्त मौका मिलने वाला है, अच्छा खासा मौका मिलने वाला है। और यहाँ से एक रेखा यूं जा रही है, यहाँ से यूं जा रही है, ये त्रिकोण बना रहा है। वो यात्रा सुखद होगी, वो यात्रा कहीं ना कहीं जो है व्यापार के क्षेत्र में जाएंगे तो बड़ा लाभ देने वाला होगा, धन का संचय कराने वाला होगा, ठीक है ना। और शुक्र का प्रभाव पड़ रहा जो कुटुंब को दिखाता है, परिवार को दिखाता है। परिवार बच्चों के सहित आप विदेश की यात्रा निश्चित रूप से करेंगे, कोई दो राय नहीं है, कोई सोचने वाली बात नहीं है। लेकिन देखिएगा, अभी आपका चंद्रमा नॉर्मल स्थिति में नहीं है, कहीं ना कहीं हल्का अड़चन पैदा कर रहा है। सब कुछ ठीक है, एक प्रोसीजर चल रहा है, लेकिन थोड़ा सा चंद्रमा के कारण चाहे कुछ ना कुछ उलझन, कुछ ना कुछ अड़चन इसमें आ सकती है और इसके कारण मन गड़बड़ रह सकता है, कहीं ना कहीं मानसिक परेशानी से ग्रसित हो सकते हैं और इसके कारण या इमोशनली परेशान हो जाएंगे, भावुकता आ जाएगी, या अगर हम कहें कि मन कभी-कभी ठीक नहीं रहेगा और पेट की जो समस्याएं वो बढ़ सकती हैं और नींद आने में थोड़ा सा दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो इन चीज़ों से निपटने के लिए मैं एक बहुत सरल और एक प्रैक्टिकल उपाय आपको दूंगा, उसको प्रॉपर तरीके से करिएगा। निश्चित ही ये समस्याएं बहुत जल्दी आपकी हल हो जाएगी और बहुत दूर नहीं, छः महीने के अंदर भगवान ने चाहा और आपने सही से उपाय कर लिया तो छः महीने के अंदर आपको रास्ता मिल जाएगा। अगर ढुलमुल रवैया रह गया तो 18 महीने तक ये प्रभाव ज़्यादा रखेगा, उसके बाद ही रास्ता देगा। तो ये आपके ऊपर निर्भर करेगा, आप चीज़ों को किस प्रकार से लेते हैं। ये आपकी हथेली की ज़बरदस्त चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। अब थोड़ा सा आपकी हृदय की लकीर को देखें, ज़बरदस्त कह रही है कुछ। यहाँ पे अगर देखेंगे हृदय की लकीर इस तरह से आती हुई और इन दोनों उंगलियों के बीच में देख रही है। इस रेखा पे ऋषि ग्रह बृहस्पति का और कर्म के स्वामी जो हैं, जो कर्म को देखते हैं, शनि ग्रह भाग्य स्थान का प्रभाव पड़ रहा है।
दोनों ग्रहों का जबरदस्त बलाबल आ रहा है। इसका मतलब है कि आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं। आपकी सोच इस समय बहुत आगे बढ़ने की हो रही है। जुपिटर माउंट का सीधा सीधा प्रभाव पड़ रहा है, जिसके कारण आपके मन की जो इच्छा है वो एक टॉप लेवल तक, एक सर्वश्रेष्ठतम प्रतिष्ठित स्तर तक पहुँचने की हो रही है। वहीं शनि का प्रभाव पड़ रहा है, जो कर्म को देखता है, कर्म करने की प्रेरणा देता है। इसका प्रभाव के चलते आपको लगने बैठ गए यार आगे बढ़ने के लिए कुछ भी करना पड़े, चाहे मेहनत डबल करनी पड़े, चाहे जुगाड़ इत्यादि लगाना पड़े, चाहे कोई हथकंडा इस्तेमाल करना पड़े, एन केन प्रकारेण जो भी हो हम करेंगे, लेकिन आगे बढ़ेंगे, उस लेवल को छुएँगे। ये आपके अंदर इंप्रेशन है, ये आपकी हथेली की लकीरें कह रही हैं। अब यहाँ पे देखेंगे कहीं ना कहीं इनकी वजह से एक त्रिकोण भी बन रहा है। निश्चित ही जबरदस्त रूप में आपको अचल संपत्ति का जबरदस्त लाभ होगा, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा, आपकी जो मिडिल फिंगर है वो स्पष्ट रूप से और एक सही अनुपात में खड़ी है। ये भी बहुत कम लोगों का होता है कि सुंदर दिख रही हो, सही अनुपात में खड़ी हो। ये बताती है कि आप अपनी मानसिक क्षमता को कम ना आंके। आपकी मानसिक क्षमता जबरदस्त है और उसके साथ-साथ आपकी आध्यात्मिक क्षमता भी बहुत अच्छी है। स्वाभिमानी भी रहेंगे आप, लेकिन विवेक बहुत अच्छा है, औरों की मदद भी करेंगे, बुद्धिमान भी हैं और भाग्यवान भी हैं, भाग्य भी साथ देता हुआ दिखाई दे रहा है। ये जबरदस्त कमाल की चीजें आपके अंदर है। अब यहाँ पे देखेंगे कि ये दोनों उंगलियाँ, सूर्य की उंगली, बृहस्पति की उंगली बराबर है और दोनों मिडिल फिंगर से जो है छोटी यहाँ पे दिखाई दे रही है। धन और यश की भूख, धन और यश, ये धन है, ये यश है, इन दोनों की भूख आपके अंदर है। पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का मात्र लक्ष्य भी आपका यही है। समझ रहे हैं ना आप? इस समय आप जानते हैं कि धन कितना भी आ जाए, सम्मान अगर नहीं है तो वो धन किसी काम का नहीं है। आप जानते हैं सम्मान कितना भी आ जाए लेकिन धन नहीं है तो वो सम्मान ज्यादा देर तक नहीं टिकता है। तो इसलिए क्या है, धन और सम्मान, यश और धन, पैसा दोनों की भूख है और यही लक्ष्य लेके आप चल रहे हैं कि सम्मान की भी प्राप्ति हो और धन की भी प्राप्ति हो।
और ये आपकी मानसिक क्षमता और आध्यात्मिक क्षमता को दिखाता है ये चीज़, और ये स्पष्ट तरीके से है। अब यहाँ पे ये उंगली देखें, ये पूरी तरह से झुकी हुई है और इस उंगली की तरफ धन कमाने की ललक भी हमेशा बनी रहेगी जबरदस्त रूप में, लेकिन इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। इसका मतलब क्या है कि धन का जो मैनेजमेंट है, जो प्रबंधन है, उसको उस रूप में नहीं कर पाते हैं। तो इसके लिए क्या करना है आपने, इसके लिए एक दिव्य योग ध्यान क्रिया मैं आपको दे रहा हूं, उसको प्रॉपर तरीके से करेंगे और इससे थोड़ा नाखून बढ़ा देंगे। थोड़ा सा ये उंगली बता रही है कि आगे आने वाले समय में तो वेल बैलेंस्ड होंगे आप, लेकिन थोड़ा मौका परस्त भी रहेंगे किस समय पर कैसा बोलना है, किसके सामने कौन सी बात रखनी है और किस प्रकार से अपने आप को जाहिर करना है। इस प्रकार की जो समझ है आपके अंदर जबरदस्त रूप में रहने वाली है, इसका फायदा भी होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। शुक्र का पर्वत शानदार रूप में उभरा हुआ है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति बहुत ज़्यादा रुझान बना रहेगा। नए फैशन के प्रति, मार्केट में जो नई चीज़ें हैं उनके प्रति। लेकिन परिवार का सपोर्ट भी बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। शुक्र बहुत अच्छे रूप में है, परिवार का सपोर्ट भी मिलेगा, परिवार का साथ भी मिलेगा और परिवार की तरफ से चाहे बच्चे हों, चाहे जो है लाइफ पार्टनर हो, चाहे जो है कुटुंब का कोई सदस्य हो, उसकी तरफ से सुख भी आगे मिलेगा। कोई बहुत बड़ी चिंताएँ नहीं रहेंगी उसकी तरफ से आने वाले समय में। लेकिन उनका करियर कैसे होगा, उनकी आर्थिक स्थिति कैसी होगी, उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, ये तो उनकी हथेली से पता चलेगा। लेकिन आपको सुख मिलने का मतलब है सब कुछ ठीक रहेगा, तो ये चीज दिखा रही है। आपका मंगल कहीं ना कहीं जबरदस्त है, आपके अंदर पराक्रम है, आपके अंदर एनर्जेटिक स्वभाव है आपका। ये चीज आपको जो है बहुत जबरदस्त चीजों में ले जाएगी। दूसरी बात है, आपका मंगल ऐसा है कि जीवन में कितनी भी परेशानी में आ जाएं आप, समस्याओं में आ जाएं आप, लेकिन हार मानने वाले लोगों में से नहीं है। किसके कारण? मंगल के कारण। लगातार लगे रहना, जूझते रहना आपकी पर्सनालिटी है।
नेचर भी बड़ा अलबेला है। दूसरों की सेवा करना, दूसरों के साथ खड़े होने वाले लोगों में एक होना, दूसरों की मदद करने वाले होना, ये चीज़ भी आपके अंदर है। और जुझारूपन भी है कि चीज़ों में जूझते रहना और सफल होकर बाहर निकलना। जो ठान लिया तो करना ही करना है। ये कौन दे रहा है? ये ऐसे नहीं होता है। आपने कुछ लोग देखा होगा, निकला था काम से, इधर उधर घूमा, आपसे मिला, उससे मिला, उसके बाद चला आया घर। मंगल अगर कुपित हो तो इन स्थितियों को दर्शाता है, लेकिन आपका मंगल क्या है? बली है। आपके पराक्रम को, आपका एनर्जेटिक स्वभाव को दिखा रहा है। जबरदस्त रूप में है आपका मंगल। बृहस्पति अगर देखें, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार के शानदार चिन्ह ये बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। देखो ना, इस प्रकार के जो है शानदार चिन्ह बना रहा है। ये अध्यात्म है, अध्यात्म में बहुत ज़्यादा रुचि रहने वाली है, धर्म में रुचि रहने वाली है। अपने क्षेत्र में ऐसी नॉलेज रखेंगे कि उसकी टीचिंग तक दे सकें। ये वास्तव में मनुष्य जीवन का गुण तत्व क्या है, मनुष्य जीवन का अर्थ क्या है, अध्यात्म क्या है, पूजा पाठ क्या है, ये जो पामिस्ट्री है, जो एस्ट्रोलॉजी है, वास्तव में कितनी परसेंट ये सत्य है, वास्तव में क्या चीज़ें हैं, इनका जो ज्ञान है ना, आपको बहुत बेहतरीन रहने वाला है। आत्म साक्षात्कार के लिए बाहर जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। और ये भी पुष्ट और सुंदर है। जहां आपको सांसारिक सुख मिलेगा, वहीं पारिवारिक सुख भी जबरदस्त मिलेगा। और ये प्रतिष्ठा को बताता है, मान सम्मान को बताता है। व्यक्ति को मान सम्मान हमेशा बना रहेगा। शनि भी आपका जबरदस्त है, सुंदर है। सूर्य की अगर बात करें, हल्का सा जो है थोड़ा आपको दिव्य सूर्य क्रिया करने की जरूरत है, वो कर देंगे तो चीज़ें बहुत बेहतर रहेंगे। अब यहाँ पे आपका बुध देखें, बुध में शानदार खड़ी रेखाएं, सेवा भाव ऐसे लोगों के अंदर जबरदस्त रहता है। हर प्रकार की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व है आपका। आपका बुध का पर्वत बता रहा है, इसमें खड़ी रेखाएं बता रही है। बुढ़ापे काल का अंत समय तक ऐसे व्यक्तियों के पास धन अपने हाथ का पैसा रहता है, आपके पास रहेगा, आपका बुढ़ापा काल बहुत अच्छा गुजरने वाला है। दूसरी बात अगर हम करें, दो चार भाषाओं के ज्ञाता हैं आप, व्यापार की क्षमता आपके अंदर है, बोलने की क्षमता आपके अंदर है, दूसरे को समझने की क्षमता है आपके अंदर, योजना बनाकर चलने की क्षमता आपके अंदर है, और मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर है। सामने वाले को किस प्रकार से अपने पक्ष में करना है ये आप जानते हैं। वाणी की शक्ति भी बहुत अच्छी है आपकी।
और बुद्धि चातुर्य भी बहुत अच्छा है और तन की खूबसूरतता और मन की खूबसूरतता भी बहुत अच्छी है। हाँ, थोड़ा चंद्रमा आपका खराब है। जीवन में थोड़ा सा जो चाहे किसी भी मामले में हो, जो अड़चने आ रही है ना आपके जीवन में, ये इसी के कारण आ रही हैं, क्योंकि ये सत्तर परसेंट जीवन को बदलने की क्षमता रखता है। आपको कुछ नहीं करना है। आपको मैं वैसे तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, ये जीवन को बदलने में मदद करती है, ये दूंगा। साथ साथ में मैं इसका उपाय जरूर दूंगा, क्योंकि और आप करें ना करें, लेकिन इसका उपाय जरूर करें। आपको कब सफलता मिलेगी ये चंद्रमा पे निर्भर करेगा, क्योंकि हथेली में पूरी सफलता की पोटली बांध के रखी हुई है। चंद्रमा के प्रबल होते ही जो मन की इच्छाएं हैं वो अपने आप सुचारू रूप से आपको रास्ता मिलता जाएगा, जबरदस्त रूप में। और इससे बेहतरीन रेखाएं किसी भी व्यक्ति के हाथ में नहीं हो सकती हैं। लेकिन चंद्रमा के कारण कहीं ना कहीं वो चीज़ उभर कर नहीं आ रही है, एकदम निखर के नहीं आ रही है, जिस प्रकार से होना चाहिए, जिस प्रकार से रेखाएं हैं, जिस प्रकार से ग्रह स्थिति है। तो मैं उपाय विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूँ, करने की कोशिश करें, न जरूर जो है आपको लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।